गर्मियों में लोगों के पसंदीदा ज्रिंक्स में से एक नारियल पानी भी है, जो न केवल तप्ती गर्मी में हमारी प्यास बुझाता है, बलकि ये स्वास्थे के लिहास से भी हमारे लिए बेहत फाइदेमंद होता है। आपने बहुत बार नारियल पानी पिया होगा, लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि आखिर इस नारियल के अंदर इतना पौश्टिक पानी आता कहां से है। आईए आज हम आपको बताते हैं कि पौश्टिक तत्वो वाला ये पानी आखिर नारियल के अंदर आता कैसे है। अधिक नारियल के फल आते हैं, सभी के अंदर लबालब पानी भरा रहता है। ये कोई साधारन पानी नहीं होता बलकि इसे दुनिया का सबसे सेहतमन पानी माना जाता है, जो काफी स्वादिश्ट और फाइदेमन भी होता है। आईए जानते हैं कि आखिर ये पानी नारियल के अंदर आता कैसे हैं। दरसल नारियल के अंदर मौझूद जो पानी हम पीते हैं, वह पौधे का एंडोस्पर्म वाला हिस्सा होता है। नारियल का पेड़ पानी को संग्रहित करने के लिए अपने फलों का प्रयोग करता है। असल में यहाँ पानी पेड़ की जड़ों से एकत्र करके फलों तक पहुँचाया जाता है। यह पानी कोशिकाओं के जरिये फलों के अंदर लाया जाता है। इस पानी में जब एंडोस सूखने लगता है और इंडोस पर्म ठोस हो जाता है ये सफेध हिस्सा खाने योग्य होता है नारियल पानी पीने से शरीर को कई पोशक कत्व मिलते हैं ये मधुमे और हृदय रोग्यों के लिए रामबान साबित होता है साथ ही ये गुर्दे की पत्री को रोखने में भी आपके उर्जा स्तर को बढ़ा देते हैं नारियल का पानी हाइड्रेशन के लिए भी काफी बढ़िया माना जाता है ये भी विटामिन राइबोफलेविन, B2, पैंटोथैनिक एसिड, नियासिन, B3, फोलिक एसिड, बायोटिन, के साथ थाइमिन, B1, सोडियम, पोटेशिय और विटामिन C से भरपूर होता है यह थी नारियल पानी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मुझे आशा है कि आपको यह जानकारी पसंद आई होगी अगर पसंद आती है तो कृप्या विडियो को लाइक और शेर करे और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भ धन्यवाद